यू तो इस बात की जानकारी हम आपको पहले भी दे चुके हैं कि किस जून को सूरे ग्रहन लगने जा रहा है लेकिन अब हम आपको इस ग्रहन से जुड़ी कुछ ऐसी खास बाते बताने जा रहे हैं जो कि आपके लिए जान लेना बहुत ही ज़्यादा जरूर है जिहां आपको बता दे देश में इस साल के सबसे बड़े दन्यानी की 21 जून को पढ़ने वाला सूरे ग्रहन दुरलब सूरे ग्रहन नहीं है जिहां कहा ज़ारा है कि ये वलायकार सूरे ग्रहन होगा इस सूरे ग्रेहन के खाल ये है कि ये एक दशक बाद 21 मैं 2031 को दिखाई देगा केंद्रिय विगान एवं प्रधोगी की मंत्राले काम करने वाले नई ताल का रिभत प्रशीक्षन विगान शोद संस्थान सूरे ग्रेहन का जिविंत्र सर्वेक्षन करेगा आपको बताना चाहेंगे आपको क्लें को अपरा 12 के 8 मिनत पर सूरे ग्रेहन अपने चरम पर होगा और सूरे ग्रेहन के इसी चर्मोद करश को उत्तर भारत के कई हिस्सों में दिखा जाएगा ग्रेहन अपरहार के 1 बज कर 54 मिनत पर समाप्त हो जाएगा साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि इससे पहले इसी प्रकार वलाई ग्रहन 21 दिसंबर को देखा गया था आपको बता दें इस सूरे ग्रहन से जुड़ी कई ऐसी खात है जो कि बताई जा रही है कहा जा रहा है कि इससे पहले जो 26 दिसंबर 2019 को वलाएगा सूरे ग्रहन पड़ा था वो देश के दक्षडे हिस्ते में देखा गया था लेकिन आने वाली किस जूर को होने वाला सूरे ग्रहन देश के उतरी हिस्सों में देखा जाएगा खुले आखों से बिलकुल ना देखे सूरे ग्रहन को जिहां एक्सम या साधारन चश्मे से भी ना देखे पेंट की ये शीशे से भी ग्रहन को देखना सुरक्षित नहीं है क झाल झाल